मैं हूँ आपके साथ पलक प्रकाश और सबसे पहले बात करेंगे बदलते मौसम की बिहार में मौसम ने अचानक करवड बदल ली है जिसके बाद बेतिया में आंधी तूफान के साथ बारिश हुई योगापटी प्रकट में आंधी तूफान के बाद ओला वरिष्टी की वज़े से गर्मी से बेशक रहत मिली हो लेकिन किसानों के चहरे पर चिंता चागे गेहु और आम की फसल को काफी नुकसान पहुचा है तो बारिश ने किसानों की चिंता बढ़ा दी है आंधी तूफान से फसलों को काफी नुकसान पहुचा है जिससे किसान परिशान है हलाकि इस दौरान गर्मी से जरूर लोगों को रहत मिल गई है लेकिन किसान इसको ले के साथ हुई तेज बारिश के कारण मकई और गेहू की फसल को जबर्दस्त नुकसान होने की आश्रन का है आंधी में कई घर तभाय हो गए और हवा इतनी तेज थी कि कई पेड उखड़कर फोर लेन सड़क पर गिर गए पेड गिरने से फोर लेन सड़क पर आवाजाही जिस बसक्राइब से स्पाइब का है तेज आंधि के कारण होटल की स्थिती हो गई है यहां पर दिख रहा है सारी खूषिया टेबूल यहां बिल्कुल पलटकु के काहार्ण तो भी मकासी जरन है यहां पिर गेहूग कर्पने का सीजन है जरही को काफी नुक्सान हुआ है क पिछले आधे गंटेज जितनी तेज हावा थी वो काफी डड़ाबनी थी काफी भयावा थी कुमार मितेज जी मीडिया फॉर्मिस गंज चलिए खबर है शिवहर से जहां पर आंधी तूफान ने कहर बर पाया है और जिले भर में आंधी और तेज हवाओं की वज़े से काफी नुपसान हुआ है दरजनों घरों जड़ गए कई जगहे पर बिजली के तार और पेड़ गिर गए जिससे सड़क पर पेड़ गिरने से कई जगहे यातायाद भी बाधित हो गया और इसी तर है मोती हारी में भी तेज आंधी के साथ बारिश हुई बदलते मौसम की कारण कई शेत्रों में बिजली ववस्था भी ठप हो गई जिला मुख्याले में अंधेरा चाया रहा तो जिस तरीके से मौसम ने एक बार अचानक करवट लेने की कारण तमाम लोगों को समस्याओं को सामना करना पड़ रहा है बदलते मौसम के चलते कई शेत्रों में बिजली व्यवस्था भी ठप रही जिला मुख्याले में घंटों तक अंधेरा चाया रहा जिस तरीके से मौसम ने करवट ली है इसे किसान भी परिशान है किसानों के फसलों को भी काफी नुकसान हुआ है और आंधी तूफान की वजह से कई जगह पर तार तूटने से तार गिरने से बिजली बिवस्था भी ठप रही जिला मुख्यालाय में भी काफी देर तक अंधिरा चाया रहा लोगों को यहाँ पर परिशानी का सामना करना पड़ा